Market cap या market capitalisation क्या होता है Share Market में? आपने सुना होगा कि इस कंपनी का market cap बहुत ज़्यादा है, इस कंपनी का market cap बहुत छोटा है। तो क्या होता है ये market cap और ये कैसे डिसाइड किया जाता है? नमस्कार दोस्तों, Apna Investor में आपका स्वागत है। Market capitalisation एक कंपनी का साइज बताता है कि कंपनी बड़ी कंपनी है या छोटी कंपनी है। कैसे बताता है वो हम डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले हम एक बार share price की बात करते हैं। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि किसी शेयर का प्राइस जो है वो सौ रुपये है तो वो छोटी कंपनी है, उस शेयर का प्राइस अगर हज़ार रुपये है तो बड़ी कंपनी है। लेकिन ये सोचने का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल गलत है। ऐसे आप कंपनी का छोटा या बड़ा होना आप डिसाइड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एक और मेजर फैक्टर होता है कि जो सौ रुपये के शेयर हैं वो मार्केट में कितने शेयर बटे हुए हैं, या हज़ार रुपये के शेयर हैं वो मार्केट में कितने शेयर बटे हुए हैं। मान लीजिए सौ रुपये के शेयर अगर किसी कंपनी के हैं और एक लाख Share Market में जो है वो बटे हुए हैं, या मान लीजिए एक करोड़ बटे हुए हैं, ठीक है, तो सौ रुपये का एक शेयर है और मार्केट में एक करोड़ शेयर जो है उसके बटे हुए हैं, तो कंपनी का कैपिटलाइजेशन जो जिसे बोलते हैं या market cap जिसे बोलते हैं, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होता है, यानी number of shares multiplied by the share price. तो मार्केट में जितने शेयर हैं वो और उसका प्राइस को मल्टीप्लाई करें तो सौ रुपये को अगर हम एक करोड़ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पहली कंपनी का market capitalisation आ गया सौ करोड़, ठीक है। अब मान लीजिए दूसरी कंपनी है जैसे मैंने बताया कि प्राइस एक हज़ार रुपये है, राइट, और मार्केट में उनके सिर्फ पचास हज़ार शेयर जो हैं वो इशू किए गए हैं, तो इसका market cap कितना हुआ? वन थाउजेंड प्राइस है multiplied by fifty thousand share market में गए हैं, तो इसका market capitalisation सिर्फ पाँच करोड़ निकल के आया। तो आपको बात समझ में आई, ये सिर्फ पाँच करोड़ निकल के आया जबकि share price हज़ार रुपये है, और ये सौ करोड़ कैपिटलाइजेशन आया जबकि कंपनी का जो है प्राइस सिर्फ सौ रुपये है। तो प्राइस देख के आप कंपनी को छोटा बड़ा नहीं कर सकते। कितने शेयर हैं वो भी एन एस ई वगैरह या कंपनी की वेबसाइट पे सब लिस्टेड होता है। तो टोटल जब आप दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो उससे पता लगता है कि कंपनी छोटी कंपनी है या बड़ी कंपनी है। तो जिसे हम large cap company बोलते हैं या mid cap company बोलते हैं या small cap company बोलते हैं, वो इस market capitalisation पे डिपेंड करता है। अगर किसी कंपनी का market capitalisation बीस हज़ार करोड़ से ऊपर है तो हम उसे large cap company बोलते हैं। कंपनी का कैपिटलाइजेशन जो है वो पाँच हज़ार करोड़ से ज़्यादा है लेकिन बीस हज़ार करोड़ से कम है तो उसे हम mid cap company बोलते हैं। और अगर कंपनी का market cap पाँच हज़ार करोड़ से कम है तो उसे हम small cap company बोलते हैं। तो ये होता है दोस्तों market capitalisation, जो कंपनी का साइज बताता है कि कंपनी जो है बड़ी है, large cap company है, mid cap company है या small cap company है। I hope video पसंद आया होगा। पसंद आया तो एक थम्स अप दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.